सब्सक्राइब कीजिए स्टूप चैनल को और दबाईए बेल आइकेन को ताकि आपको हमारी वीडियोज मिले सबसे पहले पूरी दुनिया में ख्याती पाने वाली माइल्स मिल्स ने अपनी एक तुर्की की यात्रा के समय यह एहलान कर दिया था कि वेह जल्दी ही इसलाम कबूल करेंगी और इसके बाद ही उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट इंस्टाग्राम पर हिजाब पहने हुए अपन की चर्चा सोशल मीडिया में 30G से होने लगी है बतादे तुर्की के मशूर और या समाचार पत्र बेला माई के हवाले से बताया गया है कि वे काफी दिनों से अपना दार्मिक रास्ता बदलने के बारे में सोच रही थी तकरीबन एक साल से भी ज्यादा समय से वे इसलाम के हुआ जब वो इसलाम के बारे में और जानकारियां बटोरने की कोशिश कर रही थी तब उसी दोरान न्यूजीलेंड में दो मस्जिदों पर हमले की उस बड़ी घटना को जो अभी कुछ दिन पहले घटी है उन्होंने इसका कड़े शब्दों में रोश्ट जताते हुए ही उसी दोरान उन्होंने अपने मुसल्मान बन जाने का भी ऐलान कर दिया था जिससे सारी दुनिया में उनके बारे में काफी चर्चा हुई थी दोस्तों यह विवरन नहीं माने की दुनिया भर में आज मुसल्मान परिशान है और तरह से उनको परिशान किया जा रहा है खिर इस दर्म में ऐसा क्या है फिर वो इस दर्म के बारे में अधियान करके मुसल्मान बन जाते हैं आपकी इस खबर के बारे में क्या राय है कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद